नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां पर आपके लिए साइंस के क्वेश्चन लेकर आए हैं mcq के फॉर्मेट में। बहुत ही शानदार क्वेश्चन होने वाले हैं, सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि 22 और 23 के एग्जाम में आ सकते हैं। इस वीडियो को अच्छे से देख लेना, पूरे क्वेश्चन जल्दी जल्दी मैं आपको करा दूंगा, आपका बिल्कुल भी समय बर्बाद नहीं होगा। सुपर फास्ट, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे। आपका सपोर्ट चाहिए, सपोर्ट के लिए कुछ नहीं करना है, केवल वीडियो को लाइक करते जाइए, अपना प्यार यूं ही बरसाते रहिए, लाइक करते जाइए। क्वेश्चन हम सिलेक्टेड लेकर आएंगे आपके लिए जो कि आपके एग्जाम निकालने में मदद करेंगे। स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन देखिए, किस संश्लेषित हैलोजन यौगिक का उपयोग मलेरिया के उपचार में होता है? तो मलेरिया के उपचार में आपने यहां पर देखा होगा, राइट आंसर हो जाएगा क्लोरोक्वीन का यूज होता है। ऑप्शन नंबर डी क्लोरोक्वीन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, एक्रिलिक इनमें से क्या है? तो जो एक्रिलिक होता है तो एक्रिलिक एक संश्लेषित रेशा है। ऑप्शन नंबर डी संश्लेषित रेशा एक्रिलिक राइट आंसर हो जाएगा। क्रोड इलेक्ट्रॉन किसे कहा जाता है? तो क्रोड इलेक्ट्रॉन जो कहा जाता है ये कहा जाता है पूर्ण रूप से भरे कोशों के इलेक्ट्रॉन को। ऑप्शन नंबर ए पूर्ण रूप से भरे कोशों के इलेक्ट्रॉन को राइट आंसर हो जाएगा। वोल्फगंग पाउली किस देश के निवासी थे? तो पाउली या वोल्फगंग पाउली ये ऑस्ट्रिया के निवासी थे। Option number A Austria right answer हो जाएगा। ओपबाउ शब्द का क्या अर्थ होता है? तो ओपबाउ शब्द का जो अर्थ है वो होता है आपका निर्माण होगा। ऑप्शन नंबर ए निर्माण होगा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वांटम के खोजकर्ता कौन थे? तो क्वांटम के खोजकर्ता थे आपके Planck. Option number C Planck प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। परमाणु शब्द किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? तो परमाणु शब्द जो उत्पन्न हुआ ये ग्रीक भाषा से उत्पन्न हुआ। ऑप्शन नंबर सी ग्रीक भाषा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस गुणधर्म को आघात वर्धिता कहा जाता है? तो आघात वर्धिता कहा जाता है धातुओं को पीट पीट कर पतला कर सकना। कोई भी धातु यदि पीट पीट कर पतली हो जाए, जितने पतला कर सको उसको आघात वर्धिता कहा जाता है। किसे अम्लीय वर्षा कहा जाता है इनमें से? तो जो अम्लीय वर्षा होती है, वर्षा के जल का पीएच मान जब 5.6 से कम हो जाए तो अम्लीय वर्षा होती है। खासतौर पर जब बारिश स्टार्ट होती है, बोलते हैं शुरुआत की बारिश में नहीं भीगना चाहिए क्योंकि इसमें आपकी अम्लीय वर्षा होती है, याद रखना। तो अम्लीय वर्षा आपका पीएच मान 5.6 से नीचे हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मुंह का पीएच मान कितना होने पर दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है? तो यदि आपके मुंह का पीएच मान 5.5 से कम हो जाए तो दांतों का क्षय स्टार्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। निम्न में से कौन सा संक्रामक रोग जो सीधे एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य में नहीं फैलता है? तो सीधे एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य में टिटनेस नहीं फैल सकता, बाकी खसरा फैल सकता है, डिप्थीरिया और तपेदिक। टिटनेस एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य में सीधे नहीं फैल सकता। विश्व का सबसे बड़ा जीव इनमें से कौन सा है? यहां पर आपका जो ऑप्शन दिया है उसमें से sperm whale, option number C, ये विश्व का सबसे बड़ा जीव है।
राइबोसोम की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो राइबोसोम की खोज की थी आपकी रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा, रॉबिन्सन एंड ब्राउन। कोशिका कितने प्रकार की होती हैं? तो कोशिकाएं जो होती है ये आपकी चार प्रकार की होती है कोशिका। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी चार प्रकार राइट आंसर है। उपरोक्त में से मेंडल ने कौन सा नियम प्रतिपादित किया था? तो मेंडल का नियम याद होना चाहिए आपको। तो मेंडल ने पृथक्करण का नियम प्रतिपादित किया था, प्रभाविता का भी और स्वतंत्र अपव्यूहन का भी नियम जो है प्रतिपादित किया था। उपरोक्त सभी आंसर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे मेंडल के लिए। कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम किसने और कब देखा था? तो सबसे पहले कोशिका विभाजन को विरचाऊ ने देखा था, 1855 की बात है ये। कोशिका विभाजन को सबसे पहले देखने वाले थे विरचाऊ। वंशागति का वाहक किसे कहा जाता है? तो वंशागति का वाहक गुणसूत्रों को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी गुणसूत्रों को राइट आंसर हो जाएगा। आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है? तो आत्मघाती थैली ये लाइसोसोम को कहा जाता है। Option number B lysosome right answer है। नारियल व खजूर किस कुल के पौधे कहलाते हैं? तो नारियल और खजूर ये पाल्मी कुल के पौधे कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी पाल्मी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र या स्थान में निवास करने वाली विभिन्न समष्टियों को क्या कहा जाता है? तो उन सभी समष्टियों को जो एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में स्थान में निवास करते हैं जैविक समुदाय कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी जैविक समुदाय राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। रक्त में कितने प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं? तो रक्त के अंदर आपके दो प्रकार के पदार्थ होते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी दो प्रकार के पदार्थ राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। कौन कौन से दो पदार्थ पाए जाते हैं रक्त में? कमेंट करिए, नहीं पता है तो गूगल करके जरूर कमेंट करना कौन कौन से दो प्रकार के रक्त में पदार्थ पाए जाते हैं। गुर्दे का भार लगभग कितना होता है? तो हमारा जो मानव गुर्दा होता है उसका लगभग भार होता है 150 ग्राम। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। शरीर के भीतर प्रति सेकंड लगभग कितनी कोशिकाएं नष्ट होती हैं? तो हमारे शरीर के भीतर लगभग 150 लाख कोशिकाएं एक सेकंड में नष्ट होती रहती हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। स्वप्नों के अध्ययन के विषय को क्या कहा जाता है? तो स्वप्नों का अध्ययन करना इसको कहा जाता है ओनीरोलॉजी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी ओनीरोलॉजी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। सामान्यतः रक्त का थक्का बनने में समय कितना लगता है? तो सामान्यतः रक्त का थक्का दो से पांच मिनट के अंदर बन जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। एक धड़कन से लगभग कितना रक्त पंप होता है? तो एक धड़कन जब दिल एक बार धड़कता है तो करीब करीब सत्तर मिलीमीटर मिलीलीटर माफ कीजिएगा रंग रक्त जो है पंप हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जा रही रक्त वाहिनियां क्या कहलाती हैं? तो हृदय से शरीर की ओर धमनियां रक्त ले जाती हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अमाशय में भोजन लगभग कितने समय तक रहता है? तो अमाशय के अंदर भोजन लगभग लगभग चार घंटे के लिए रहता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर चार घंटे राइट आंसर है प्रश्न के लिए। मनुष्य के सिर के अंतःकंकाल के भाग को खोपड़ी कहते हैं और खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो खोपड़ी के अंदर टोटल उनतीस अस्थियां होती हैं, ट्वेंटी नाइन अस्थियां। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एड्स के उपचार हेतु निम्नलिखित में से किस प्रकार की औषधियों का प्रयोग होता है? तो एंटी रेट्रोवायरल औषधि यूज होती है एड्स के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
जैव प्रौद्योगिकी शब्द का नाम किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो जैव प्रौद्योगिकी जो नाम दिया गया था यह दिया गया था आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा कार्ल इरेकी ने। इन्होंने क्या नाम दिया था? जैव प्रौद्योगिकी, याद रहेगा, कार्ल इरेकी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। इसमें पूछा गया है मछली पालन के प्रमुख रूप से क्या, मछली पालन से प्रमुख रूप से क्या प्राप्त किया जाता है? मछली आप पालोगे तो आप उसका क्या यूज कर सकते हो? तो प्रमुख रूप से हम मछली खाने के लिए पालते हैं, भोजन प्राप्त होता है मछलियों से, कई लोग मछलियां खाते हैं। लक्षणों को नियंत्रण करने वाली आधुनिक इकाई क्या है? तो लक्षणों को नियंत्रित करने वाली आधुनिक इकाई यहां पर राइट आंसर हो जाएगा gene, option number A gene प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक जीन एक एंजाइम संकल्पना इनमें से किसने दी? तो एक जीन एक एंजाइम संकल्पना वीडल एवं टेंटम ने दी थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल क्या कहलाते हैं? तो कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल कहलाते हैं आपका cystolith, option number A cystolith प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, गर्भावस्था एवं प्रसव के से, से संबंधित हार्मोन कौन सा है? तो जब गर्भावस्था प्रेग्नेंट होती कोई लेडी, उस समय उसके शरीर से निकलता है relaxin hormone, option number C यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वक्र में जल के पुनः अवशोषण को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो वक्र में जल के पुनः अवशोषण को नियंत्रित करता है आपका anti diuretic hormone, option number यहां पर C anti diuretic hormone right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पेशियों की कार्यात्मक इकाई कौन सी है? इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि पेशियों की कार्यात्मक इकाई कौन सी कहलाती है, इनमें से जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पेशियों की कार्यात्मक इकाई जरूर कमेंट करना। शरीर में लिम्फोसाइट कोशिकाओं के बनने से संबंधित ग्रंथि कौन सी है? तो लिम्फोसाइट से संबंधित ग्रंथि आपकी थाइमस ग्रंथि, ऑप्शन नंबर यहां पर भी थाइमस ग्रंथि प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। कोशिकाएं निम्न में से किससे मिलकर बनती हैं? तो कोशिकाएं जो बनती हैं आपकी वो बनती हैं प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य, इन सभी को मिलाकर कोशिकाएं बनती हैं, प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। बायोप्सी किस चीज से संबंधित होता है? तो बायोप्सी जो है ये परीक्षण के लिए ऊतकों को शरीर से अलग करना, ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा, परीक्षण के लिए ऊतकों को शरीर से अलग करना। हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो हिस्टोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले मेयर ने किया था, ऑप्शन नंबर ए मेयर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा हिस्टोलॉजी शब्द के लिए। एक आदमी 10 मीटर से अधिक दूरी तक वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता, वह किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? 10 मीटर से अधिक नहीं देख पा-, देख पाता तो वो मायोपिया से पीड़ित है, ऑप्शन नंबर यहां पर myopia, option number C right answer हो जाएगा। प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का उदाहरण क्या है? तो प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का उदाहरण है प्रिज्म से प्रकाश का स्पेक्ट्रम। जब किसी भी प्रकाश को प्रिज्म से गुजारोगे तो वो सात अलग-अलग रंग में विभाजित हो जाएगा और इसी को कहा जाता है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। जरा दृष्टि दोष के उपचार के लिए क्या प्रयुक्त होता है? तो जरा दृष्टि दोष के लिए बायफोकल लेंस का यूज होता है, ऑप्शन नंबर यहां पर D bifocal lens right answer है प्रश्न के लिए।
मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन आपकी लोहा, ऑप्शन नंबर डी, मायोग्लोबिन लोहा से संबंधित है, याद रखना। तत्व जो उर्वरक में नहीं पाया जाता, तो तत्व जो उर्वरक के अंदर नहीं पाया जाता, तो क्लोरीन उर्वरक के अंदर नहीं पाया जाता, option number C chlorine right answer है, ये उर्वरकों के अंदर नहीं पाया जाता। अदरक का तना जो मिट्टी में उगता है और खाद का संग्रहण करता है वह क्या कहलाता है? तो अदरक का तना प्रकंद कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी प्रकंद राइट आंसर है प्रश्न के लिए। जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसके रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? तो यदि एक व्यक्ति बूढ़ा हो जाएगा तो सामान्यतः उसका रक्तदाब घट जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। वे जीव जो हरे पौधे या उनके किसी भाग को खाते हैं वे क्या कहलाते हैं? तो वे जीव जो हरे हरे पौधे या उनके किसी भाग को खाते हैं उनको कहा जाता है प्राथमिक उपभोक्ता, ऑप्शन नंबर सी प्राथमिक उपभोक्ता प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाए। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में बाजार में लाए जा रहे प्रति अम्ल का मुख्य तत्व क्या होता है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में जो प्रति अम्ल है उसको कहा जाता है आपका MgOH का होल ट्वाइस। यहां पर आपका option number C right answer हो जाएगा। ब्लीचिंग पाउडर निम्नलिखित में से किससे गुजार के तैयार किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर चून, बुझे हुए चूने से क्लोरीन को गुजार कर तैयार किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए, बुझे हुए चूने से क्लोरीन को गुजारेंगे तो ब्लीचिंग पाउडर आपको मिलेगा। विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है? तो विरंजक चूर्ण जो होता है वो होता है आपका कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ऑप्शन नंबर ये ए यहां पर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बीच बीच में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, उसके आंसर आप देते चलना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अभी तो हमने रासायनिक नाम पढ़ लिया, अब विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र। तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र होता है आपका CaOCl2, ये विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी का रासायनिक नाम क्या है? तो पीओपी का रासायनिक नाम होता है आपका कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, मतलब option number D calcium sulphate hemihydrate प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो कास्टिक सोडा जो होता है वो आपका होता है NaOH, ऑप्शन नंबर यहां पर ए, NaOH कास्टिक सोडा कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो विटामिन ई होता है आपका tocopherol, option number A tocopherol प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में 12 जोड़ी क्रेनियल तंत्रिकाएं होती हैं, ऑप्शन नंबर ए 12 जोड़ी क्रेनियल तंत्रिकाएं राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रेनियल या कपालिका के ऊपर ऊपरी भाग को ढकने वाली मांसपेशियों को क्या कहा जाता है? तो जो क्रेनियल क्रेनियम या कपालिका होती है उसके ऊपर वाले भाग को ढकने के लिए आपका होता है गैलेना एपोन्यूरोटिका, ऑप्शन नंबर ए ये ढक के रखता है गैलेना एपोन्यूरोटिका, याद रखिएगा इस प्रश्न को। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधे में जाइलम किसके लिए जिम्मेदार होता है? तो पौधे में जाइलम के द्वारा जल वहन होता है, पौधों में जो पानी ले जाने काम होता है जाइलम का होता है, ठीक है, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, पौधे में फ्लोएम किसके लिए उत्तरदायी होता है? तो फ्लोएम होता है आहार के लिए, जाइलम जल और फ्लोएम आहार के लिए। अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि नीरजा रोग ये सेब से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, सेब प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग किस लिए होता है? तो ऑक्सीनोमीटर का जो प्रयोग होता है वो होता है आपका पौधों में वृद्धि दर को मापने के लिए। ऑप्शन नंबर बी, पौधों में वृद्धि दर को मापने के लिए प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑक्सीनोमीटर। यहाँ पर दो टिक लग गए, मैं एक लगा देता हूं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदस्य पौधे में कौन सा अणु होता है? तो जैसा कि पशुओं में हीमोग्लोबिन होता है तो पौधों में होता है आपका क्या? क्लोरोफिल। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहां पर डी, क्लोरोफिल प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें आपसे क्या पूछा गया है? इसमें पूछा गया है आपसे बौने पौधों को किसके अनुप्रयोग से लंबा किया जाता है? तो जो बौने पौधे होते हैं उसमें जिबरेलिन के अनुप्रयोग के द्वारा उनको लंबा किया जा सकता है। Option number A gibberellin right answer हो जाएगा। कोशिका विभाजन में मदद करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो कोशिका विभाजन में आपका साइटोकाइनिन आपको मदद करता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कोशिका विभाजन के लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें पूछा गया आपसे पादप वृद्धि हार्मोन किससे निकाले जाते हैं? तो पादप वृद्धि हार्मोन ये कवक से निकाले जाते हैं। ऑप्शन नंबर एक कवक प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पादप कोशिकाओं में इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रेरित करता है जिससे पादप प्रकाश की ओर मुड़ा हुआ प्रतीत हो? कोई भी पादप प्रकाश की ओर मुड़ा हुआ प्रतीत होता है उसके लिए ऑक्सी ऑक्सीजन जिम्मेदार है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी ऑक्सीजन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक रूप से फल पकाने वाला हार्मोन है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से एथिलीन ये प्राकृतिक तौर पर फल पकाने वाला हार्मोन है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन दर कितनी होती है? तो स्वस्थ मनुष्य में बहत्तर बार एक मिनट में दिल धड़कता है। ऑप्शन नंबर सी, यहां पर देखिए फिर से टिक लग गए बहुत सारे, तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपसे क्या पूछा गया है? तो देखिए इसमें पूछा गया आपसे मानव शरीर में खून का शुद्धिकरण किसकी प्रक्रिया, खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया डायलिसिस कहलाती है। Option number A dialysis right answer है। नाड़ी दर कहां से मापा जाता है? तो नाड़ी दर जो होता है ये धमनी में से नापा जाता है। ऑप्शन नंबर ए धमनी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। पेस मेकर का कार्य क्या है? तो पेस मेकर का कार्य होता है दिल की धड़कन प्रारंभ करना। ऑप्शन नंबर सी दिल की धड़कन प्रारंभ करना प्रश्न के लिए राइट आंसर है। पेस मेकर का संबंध किससे होता है? तो पेस मेकर का संबंध हृदय से होता है। ऑप्शन नंबर बी हृदय राइट आंसर है। मनुष्य की श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो डब्ल्यूबीसी का या श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल सिर्फ दो से चार दिन होता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। मनुष्य की लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल क्या कितना होता है? तो लाल रक्त कणिकाएं 120 दिन इनका जीवन काल होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैस रुधिर में प्रवेश करती है फिर उसे छोड़ती है? तो यह होता है परासरण की प्रक्रिया। ऑप्शन नंबर सी, परासरण की प्रक्रिया के द्वारा जो है गैस रुधिर में प्रवेश करती है और उसके बाद उसे छोड़ती है। यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी और दूसरे का ओ हो तो उनके बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा? एक का ए बी दूसरे का ओ होगा तो बच्चों में या फिर ए होगा या फिर बी होगा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। सर्वदाता कौन सी रुधिर वर्ग का होता है? तो यूनिवर्सल डोनर या सर्वदाता ये होता है O. Option number B right answer है। सर्वग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? तो सर्वग्राही होता है आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? ये होगा आपका ऑप्शन नंबर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ए बी। ऑप्शन नंबर यहां पर ए प्रश्न के लिए राइट आंसर है ए बी। अगला क्वेश्चन देखिए, कांडरा या टेंडन जोड़ता है तो कांडरा या टेंडन ये आपका जोड़ता है पेशी से हड्डी को। यहां पर आपका पेशी से हड्डी को ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो ईईजी का यूज जो होता है ये होता है मस्तिष्क की गतिविधि दर्ज करने के लिए। ऑप्शन नंबर बी मस्तिष्क राइट आंसर है। मानव शरीर की पैर की हड्डियां हैं तो मानव शरीर की पैर की हड्डियां हैं आपकी फिबुला और टीबिया। ऑप्शन नंबर यहां पर भी फिबुला टीबिया राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा एंटी डायूरेटिक हार्मोन है? तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से वैसोप्रीन ऑप्शन नंबर यहां पर वैसोप्रोसिन ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। वैसोप्रोसिन ये एंटी डायूरेटिक हार्मोन कहलाता है। इंसुलिन उत्पादित होता है तो जो इंसुलिन है राइट आंसर हो जाएगा ये आपका अग्नाशय के द्वारा उत्पादित होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी अग्नाशय प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है इंसुलिन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी तथा बहिर्स्रावी दोनों तरीके से कार्य करती है? तो मानव शरीर की अग्नाशय ग्रंथि अंतःस्रावी बहिर्स्रावी दोनों तरीके से काम करती है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। जीवन, अगला क्वेश्चन देखिए, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो जीवन रक्षक हार्मोन ये अधिवृक्क ग्रंथि से स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। थायराइड ग्रंथि कहां स्थित होती है? तो थायराइड ग्रंथि आपकी गले में स्थित होती है। ऑप्शन नंबर सी गला प्रश्न के लिए राइट आंसर है। टंगस्टन का गलनांक कितनी डिग्री सेल्सियस होता है? तो टंगस्टन का गलनांक होता है 3380 degree Celsius. Option number B यहां पर राइट आंसर है। विद्युत धारा कहते हैं तो विद्युत धारा यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। यह कहलाता है विद्युत आवेश के प्रवाह की दर। यहां पर ऑप्शन नंबर डी विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहा जाता है। प्रकाश की एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है, इस झिल्ली को क्या कहा जाता है? तो प्रकाश पतली झिल्ली से नेत्र में प्रवेश करता है जिसको कॉर्निया कहा जाता है। Option number D cornea right answer है। लेंस का केंद्रीय बिंदु क्या कहलाता है? तो लेंस का केंद्रीय बिंदु कहलाएगा आपका प्रकाशिक केंद्र। ऑप्शन नंबर बी प्रकाशिक केंद्र प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से अदृश्य कण कौन सा है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से न्यूट्रिनो अदृश्य कण है। Option number C right answer है। ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी उपयोग में आती है तो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी ये आपका उपकरणों के मध्य वायरलेस संपर्क के लिए यूज होती है। Option number D right answer है।
जब बल लगाने से लंबाई में वृद्धि होती है तो विकृति कहलाती है। बल लगाने से यदि लंबाई में वृद्धि हो जाए तो अनुदैर्ध्य विकृति होगी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। अल्कोहल पानी की अपेक्षा अधिक वाष्पशील होता है, ऐसा क्यों? तो अल्कोहल पानी की अपेक्षा अधिक वाष्पशील होता है क्योंकि इसका क्वथनांक पानी से कम है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उस माध्यम को क्या कहा जाता है? तो प्रकाश यदि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उस माध्यम को अपवर्तन कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। एलिस ने प्रथम प्रभावी प्रतिजीवाणु को बनाने में सफलता प्राप्त की, उस प्रतिजीवाणु का नाम बताइए। तो एलिस ने बनाया था आपका Prontosil, option number B Prontosil बनाया गया था एलिस के द्वारा। पीड़ाहारी, ज्वरनाशी गुणधर्म वाली इनमें से कौन सी है? तो पीड़ानाशी और ज्वरहारी ये है आपकी एस्पिरिन, ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, कौन सा परमाणु सबसे छोटा आकार का होता है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से आप मुझे कमेंट करके बताइए कौन सा परमाणु सबसे छोटे आकार का होता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।